शायद आपका घटिया मानसिकता ने इस भारत को दोराहे पर खड़ा कर दिया है कि उन्नीस सौ सैंतालीस की फिर घटना नहीं इस भारत के भीतर हो जा। इसलिए जरा समझो भाजपा के लोगों, अपने घटियापन चरित्र के सामने समाजवादियों के चरित्र का आकलन मत करो। लालू प्रसाद वह श्रेष्ठ इंसान है जो लाख उसके ऊपर तुम लोगों ने जुल्म किया लेकिन घुटने नहीं टेका, और कोई भी समाजवादी तुम लोग के यहाँ समर्पण करने वाला नहीं है। हम वोट की राजनीति नहीं करते, हम भारत के भविष्य और वर्तमान की राजनीति करते हैं, भाईचारे की राजनीति करते हैं।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने RSS को पीएफआई से भी बदतर संगठन बताया, तो सुशील मोदी समेत तमाम भाजपा नेताओं ने लालू प्रसाद यादव के बयान को निम्न स्तर का बयान बताया। हमारे साथ है आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद जी। सर, लालू प्रसाद यादव RSS को पीएफआई से भी बदतर संगठन बता रहा है, लेकिन BJP के लोग तो कह रहे हैं वोट बैंक की राजनीति के लिए ऐसे बयानबाजी कर रहे हैं।
देखो, उनके कहने का मकसद समझो आप।
जी।
यदि RSS की गंदगी इस देश में नहीं होती तो जो कहा जा रहा है पीएफआई के बारे में शायद वे लोग भी नहीं पैदा हुए होते।
जी। जी।
पीएफआई ने कोई ऐसी घटना भी नहीं की जिसे ये लगे कि वो गोडसेवादियों से अधिक खतरनाक हैं।
जी।
जिसमें भारत और पाकिस्तान बटा, उस समय का उन्माद बहुत भयानक था,
जी।
और उससे के उन्मादियों ने जो कुछ भी उस समय अपनी ताकत दिखाई थी, इसके बाद भारत ने तो बिल्कुल शांति। इस सवाल का जवाब देने से शायद लोग भग रहे हैं कि ये छः सात सालों में क्या परिवर्तन हो गया कि हर लोगों की अपनी सुरक्षा के लिए अलग-अलग, अपनी रक्षा के लिए, सुरक्षा के लिए अलग-अलग व्यवस्था करनी पड़ रही है।
जी।
RSS ऑफेंसिव है, यदि पीएफआई वैसा ही है जितना हम लोग बहुत अंदरूनी बात नहीं जानते हैं, तो वो डिफेंसिव है।
जी।
और धरती पर आत्मरक्षा और अपनी रक्षा करने का अधिकार प्राकृतिक गुण होता है या प्राकृतिक अवगुण भी कह सकते हो, वो होता है। इंसान अपने को बचाने का प्रयास करता है, एक कीड़ा मकोड़ा हो चाहे इंसान हो।
जी।
तीस करोड़ आबादी, तुम जब कहते हो कि इस राष्ट्र में उन्हें जगह ही नहीं है, जो अपने को मुसलमान कहते हैं, जो अपने को इस्लाम धर्म को मानने वाले कहते हैं, जब तुम कहते हो केवल हिंदू ही रहेंगे तो सिख कहाँ जाएंगे, ईसाई कहाँ जाएंगे, बौद्ध कहाँ जाएंगे, जैनी कहाँ जाएंगे? अलग अलग तुम्हारी व्याख्या है, यह हिंदू धर्म की उपजाति धर्म है, वो तुम्हारी व्याख्या है। लेकिन यदि उपजाति उपधर्म है तो इनको बनाने की क्या जरूरत पड़ी? यदि उदारता थी तो सबको अपना लिए होते। इसलिए सोचो RSS के लोगों, शायद आपका घटिया मानसिकता ने इस भारत को दोराहे पर खड़ा कर दिया है कि उन्नीस सौ सैंतालीस की फिर घटना न इस भारत के भीतर हो जा, खंडित न हो जा। हम लोहियावादी हैं। लोहिया जी ने क्या कहा, क्या शिक्षा उनकी थी? इस भारत के इतिहास में हिंदू मुसलमान का कभी झगड़ा नहीं रहा, न बादशाहों के ज़माने में रहा, न अंग्रेज़ों के ज़माने में रहा, आज़ादी की लड़ाई के में रहा। हाँ, आज़ादी के वक़्त उसके पहले ही दंगाइयों ने जो एक रास्ता अपना लिया था, इस रास्ते पर चलते हुए गांधी को बाद में मारा, कहा कि कभी भी हिंदू मुसलमान का विवाद नहीं रहा, कट्टरपंथी हिंदू और उदारपंथी हिंदू की लड़ाई रही है। हम सब उदारपंथी हैं, जो हमारे धर्म की सबसे बड़ी उच्च परंपरा और उच्च परिभाषा है, हम उसके मानने वाले हैं। और ये कट ये जो है कट्टरवादी, इस भारत में हमेशा भारत को कत्लेगाह बना दिया। इसलिए जरा समझो भाजपा के लोगों, अपने घटियापन चरित्र के सामने समाजवादियों के चरित्र का आकलन मत करो। लालू प्रसाद वह श्रेष्ठ इंसान है जो लाख उसके ऊपर तुम लोगों ने जुल्म किया लेकिन घुटने नहीं टेका, और कोई भी समाजवादी तुम लोग के यहाँ समर्पण करने वाला नहीं है। हम वोट की राजनीति नहीं करते, हम भारत के भविष्य और वर्तमान की राजनीति करते हैं, भाईचारे की राजनीति करते हैं, धार्मिक भाईचारा हो। ये भारत इतना विशाल, क्या चाहते हो तुम? तोड़ो मत इसको, भारत को भारत रहने दो।
एक आखिरी सवाल है, लेकिन सुशील मोदी तो कहते हैं कि RSS राष्ट्रवादी संगठन है, देश हित में कार्य करती है, अगर लालू प्रसाद में हिम्मत है तो Bihar में इसको बैन करके दिखवाएं।
राष्ट्रवादी संगठन और राष्ट्रवादी की परिभाषा एक गढ़ने वाले कौन हैं? भारत का राष्ट्रवाद वसुधैव कुटुंबकम, भारत भाईचारे वाला दुनिया को अपना मानने वाला है। ये कौन हमारी परिभाषा गढ़ने वाले हैं?
हमारा प्राचीन भारत सारी दुनिया को अपना भाईचारा के साथ देखता रहा है और ये घर के भीतर, इसी भारत की भूमि के भीतर तुमने उन्माद के द्वारा लोगों में बिलगाव पैदा कर दिया, बिखराव पैदा कर दिया। बिखराव ये राष्ट्रवाद नहीं है, राष्ट्र का विध्वंसवाद है। और राष्ट्र के विध्वंसवाद को हम कभी राष्ट्र को बर्बाद नहीं होने देंगे। हमारा समाजवाद का रास्ता है, हम समाजवाद के रास्ते पे चलेंगे भाईचारा के साथ। भारत का संविधान, भारत का लोकतंत्र, यही हमारा सबसे बड़ा रास्ता और इसी पर हम लोग चलते आते हैं। हम नागपुर से नहीं, हम भारत के संविधान के द्वारा हमारा रास्ता तय होता है।
तो बहुत बहुत धन्यवाद। यह जगदानंद सिंह, दिल्ली से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।